Islamic extremists disrupting the yoga celebration in Maldives have gone viral on social media.
Hello everyone, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे। और आज हम लोग 22 जून 2022 के the Hindu को डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का the Hindu editorial discussion. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर और Telegram ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और हर महीने आपको मंथली मैगजीन यहाँ बिल्कुल फ्री मिलेगी। आज का क्वेश्चन है, आपको बताना है कि जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है तो इलेक्शन में क्या होता है, वोट कौन कौन करता है। तो आपको ये टॉपिक मैंने कल बहुत ही डिटेल डिस्कस किया था। और आज जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट क्या है, the value of vote of each M L A varies from state to state, यानी जो एम एल ए यानी विधायक की जो वोट वैल्यू होती है वो हर राज्य टू राज्य क्या है डिपेंड करती है, यानी वेरी करती रहती है, बदलती रहती है। तो पहला स्टेटमेंट ये है। दूसरा स्टेटमेंट क्या है कि value of vote of MPs of Lok Sabha, यानी जो लोकसभा का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होता है उसकी वोट वैल्यू ज़्यादा होती है मोर देन जो राज्यसभा का एमपी होता है वो। तो दूसरा स्टेटमेंट ये है। तो इसका राइट आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, तब तक आप इसको आ, को, कोशिश करिए कि राइट आंसर इसका क्या हो सकता है। आइए डिस्कस करते हैं आज का पहला जो आर्टिकल है। आर्टिकल अगर हम देखें तो किस पर है ये, बेसिकली न्यूज़ में क्यों है। अभी हमें क्या देखने को मिला, ट्वेंटी फर्स्ट जून को, यानी 21 जून को क्या मनाया जाता है, 21 जून को मनाया जाता है योगा डे। तो इस दिन क्या हुआ, मालदीव में एक घटना हो गई योगा डे के दौरान। क्या हुआ, वहाँ पर फुटबॉल का मैच था, तो क्या हुआ, भीड़ ने क्या किया, भीड़ ने हमले कर दिए अचानक से। तो इस दौरान क्या है, वहाँ पर अफरा तफरी मच गई। हालांकि पुलिस के द्वारा फिर इस इंसिडेंट को क्या कर लिया, आराम से सॉल्व कर लिया। वहीं अगर हम देखें जो प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम सुले, इन्होंने कहा है कि हम इसकी इन्वेस्टिगेशन करेंगे, जांच करेंगे और देखेंगे कि इसमें कौन, किसने ये सारी हरकतें की हैं। तो ये घटना, इस तरीके की घटना हमें नहीं देखने को मिलनी चाहिए। तो इससे हम ये सीख सकते हैं कि हमारे देश में कहीं भी ऐसी सिचुएशन ना बन पाए किसी भी ऐसे इवेंट पर, तो हम ये सीख सकते हैं, हमारी गवर्नमेंट ये सीख सकती है। जो हमें मैलिशियस एक्टिविटी देखने को मिली है मालदीव में, ऐसी घटनाएं हमारे यहाँ ना हो पाए, तो ये हमारी गवर्नमेंट इससे सीख ले सकती है। वहीं राष्ट्रपति का चुनाव होना है जुलाई के एंड में, तो उसको लेकर अब जो प्रबल दावेदार है रूलिंग पार्टी के और अपोजिशन पार्टी के, तो उनके नाम अनाउंस हो चुके हैं। अगर हम बात करें एनडीए यानी जो अभी गवर्नमेंट है, national democratic alliance BJP led government, तो उसमें अभी पहली बार जो महिला आदिवासी है वो कैंडिडेट रहने वाली हूँ।
ये जो महिला कैंडिडेट है, ये जो एनडीए गवर्नमेंट है उसकी तरफ से, और वहीं जो झारखंड के जो राज्यपाल रहे हैं ये क्या रहने वाले हैं, ऑपोजिशन के लीडर रहने वाले हैं। तो देखते हैं किस तरीके से जो द्रौपदी मुर्मू हैं ये इनके ओपोनेंट में रहने वाली हैं। तो अब इनका जो इलेक्शन है जुलाई के एंड में होने वाला है, और प्रेसिडेंट का इलेक्शन किस तरीके से होता है इसका मैंने कल डिटेल्ड लेक्चर बनाया था। अगर आप कल का वो लेक्चर देख लेते हैं तो सारे जितने भी आपके डाउट है प्रेसिडेंट इलेक्शन से लेकर किस तरीके से जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो गया उसकी वोट वैल्यू, और दोनों सदन में, चाहे हम बात करें राज्यसभा की या फिर हम बात करें लोकसभा की, यानी लोअर हाउस और अपर हाउस, दोनों में जो एमपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की वैल्यू है, कल मैंने लेक्चर में पढ़ाया था, इनकी कितनी है 708 देखने को मिलती है। लेकिन जो एमएलए हो गए, एमएलए भी क्या करते हैं इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो इनकी वोट वैल्यू क्या होती है, डायरेक्ट डायरेक्ट किस पे डिपेंड करती है, उस राज्य की पॉपुलेशन पर। अगर पॉपुलेशन ज़्यादा होगी तो वहाँ का जो एमएलए हो गया उसकी जो वोट वैल्यू है वो भी ज़्यादा रहेगी। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, वहाँ की पॉपुलेशन की एमएलए की वोट वैल्यू। तो जो मैंने क्वेश्चन पूछा था अब आसानी से आप दे सकते हैं, यानी चाहे वो राज्यसभा का हो या फिर लोकसभा का एमपी हो, उनकी वोट वैल्यू सेम रहती है। लेकिन एमएलए की बात करें तो वो राज्य, हर राज्य टू राज्य डिपेंड करता है। जैसे अगर यूपी में अगर हम देखें तो यूपी में बहुत ही लार्ज स्केल पर हमें जनसंख्या देखने को मिलती है, देश में हमारा टॉप पर है जनसंख्या के मामले में अगर देखा जाए यूपी, तो वहाँ पर कितनी 208 देखने को मिलती है एक एमएलए की वोट वैल्यू। लेकिन वहीं अरुणाचल चले जाएं तो अरुणाचल प्रदेश में कितनी देखने को मिलती है, 8 देखने को मिलती है वोट वैल्यू। तो ये मैंने आपको कल सारी चीज़ें डिस्कस की थी, ब्रीफली मैंने आपको यहाँ बता दी। तो अब जो दो ओपोनेंट के नाम हैं अनाउंस हो चुके हैं, झारखंड के जो गवर्नर रहे हैं वो रहने वाले हैं ऑपोजिशन में, और साथ ही सॉरी फॉर्मर झारखंड जो गवर्नर रही हैं द्रौपदी मुर्मू ये रहने वाली हैं। और ये इससे पहले को क्या थी, ये वुमेन्स भी हैं, आदिवासी वुमेन्स हैं, तो ये रहने वाली हैं। और वहीं जो दूसरा नाम है ये किसका है, ये है यशवंत सिन्हा, जो फॉर्मर जो कौन फाइनेंस फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर रही हैं यशवंत सिन्हा, ये ओपोनेंट में रहने वाले हैं। और ये जो गवर्नर रह चुकी हैं और वुमेन्स भी हैं, ट्राइबल भी हैं, और ये कहाँ से हैं, ओडिशा से हैं। तो इनको क्या है, प्रेसिडेंट के लिए नॉमिनी इनका फिल किया गया है। तो देखते हैं किस तरीके से ये आगे बढ़ती हैं। और एमपीपीएससी का अभी संडे को एग्ज़ाम हुआ था, तो इसमें एक क्वेश्चन आया था। इस क्वेश्चन में क्या था, एक कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन था। क्वेश्चन था जम्मू कश्मीर को लेकर, तो उसको लेकर कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गई पूरे राज्य में। तो क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था क्या भारत को कश्मीर को पाकिस्तान को देने का निर्णय कर लेना चाहिए, कथन ये है। अब इनके जो दो स्टेटमेंट हैं ये भी कंट्रोवर्शियल थे। पहला क्या था, हाँ इससे भारत का बहुत सा धन बचेगा, तो पहला स्टेटमेंट ये था। दूसरा क्या था, नहीं ऐसे निर्णय से इसी तरह की और भी मांगें बढ़ सकती हैं। और इसमें जो ऑप्शन थे, एक तर्क ए प्रबल है, तर्क सेकंड प्रबल है, और एक और था कि दोनों प्रबल है और दोनों प्रबल नहीं है। तो ये स्टेटमेंट दिए हुए थे। तो ये इस क्वेश्चन को लेकर जो पेपर सेटर हो गए, जो इन इसको देखते हैं, तो उनको क्या कर दिया गया है, ब्लैक लिस्ट कर दिया है। एक था एमपी का, मध्य प्रदेश से था, और एक कहाँ से थे, महाराष्ट्र से थे। तो इन दोनों को क्या कर दिया गया है, ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि ये जो कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन थे ये कहीं ना कहीं हमारे लिए खतरे, क्या है, हमारे देश के इंटीग्रिटी के लिए अच्छे क्वेश्चन नहीं थे। तो इसको लेकर जो नरोत्तम मिश्रा है, जो होम मिनिस्टर हैं मध्य प्रदेश के, इन्होंने कहा है कि इन क्वेश्चन को क्या कर दिया गया है, विड्रॉ कर लिया गया है एग्जाम से। और साथ ही जो जो पेपर पेपर सेटर सेटर थे इनको क्या कर दिया है, ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है। तो ये पूरा कंट्रोवर्शियल मामला था। हालांकि इसको आप विड्रॉ ही कर लिया है एमपीपीएससी ने। और 21 जून को क्या मनाया गया है, नेक्स्ट योगा डे। तो योगा डे के दौरान हमें पूरे देश में अगर हम देखें तो 75 जो आइकॉनिक लोकेशन है हमारी पूरे कंट्री में, तो वहाँ पर हमें क्या है, योगा के इवेंट देखने को मिले हैं। और लगभग अगर हम देखें मॉर्निंग में एस्टिमेट अगर हम देखें तो कितने पंद्रह हज़ार पीपल क्या थे, गैदरिंग, मास गैदरिंग हमें देखने को मिली है। कहाँ पर, मैसूर में, आइकॉनिक पैलेस मैसूर में। तो ये पूरा ये पूरा आर्टिकल था, इसमें बेसिकली ये सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं। वहीं अग्निपथ स्कीम को लेकर ये कार्टून है। ये कार्टून बेसिकली क्यों, अगर आप एसएसबी का इंटरव्यू देते हैं तो एसएसबी में पिक्चर परसेप्शन टेस्ट होता है। तो इस टाइप के जो कार्टून्स होते हैं, तो इसमें अभी क्या मुद्दा चल रहा है पूरे देश में, अभी जो गवर्नमेंट है, बीजेपी गवर्नमेंट है, ये क्या स्कीम लाई है, अग्निपथ स्कीम लाई है। एक आर्टिकल और आया था the Hindu में, वो था क्या कि अभी जो अजीत डोभाल होगा, जो एनएसए हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, इनसे इन्होंने क्या किया, एएनआई को इंटरव्यू के दौरान कहा कि जो ये स्कीम है ये नाइनटीन सेवेंटीज़ में आने थी, लेकिन उस टाइम पर इन्होंने कहा कि पॉलिटिकल जो बिल है वो देखने को नहीं मिली, तो इस वजह से ये जो आर्मी में रिफॉर्म है वो हमें देखने को नहीं मिले थे। और दो हज़ार तीन चार में भी ये आ, ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि इसमें आर्मी में रिफॉर्म होंगे तो फिर पॉलिटिकल बिल की वजह से तब भी ऐसा नहीं हो पाया। अभी जो हमें लगातार अगर हम देखें, आपने एक नो, चीज़ नोटिस की होगी कि पूरे देश में क्या चल रहा है, पूरा रिफॉर्म चल रहा है, यानी बहुत सारी चीज़ें क्या कर रही हैं, गवर्नमेंट चेंजेस कर रही हैं। तो रिफॉर्म अगर होते हैं देश में तो ये अच्छी बात है, लेकिन ऐसे स्कीम को लेकर क्या है, पूरे देश में हड़कंप मचा हुआ है। और अजीत डोभाल ने ये भी कहा था कि अगर आप आर्मी ज्वाइन करने आ रहे हैं सिर्फ पैसों की वजह से, तो आ, ये देश सेवा थोड़ी है जो आप हड़कंप इस तरीके से पूरे देश में इस स्कीम को लेकर विरोध चल रहे हैं।
और हालांकि अब अगर हम देखें जो किसान कानून जिस तरीके से क्या है गवर्नमेंट ने क्या कर लिया था, उनको वापस ले लिया था, लेकिन ये जो कार्टून है इसमें कहा जा रहा है कि no roll back on Agnipath yoga yoga day के दौरान। तो ये जो स्कीम है अग्निपथ स्कीम, इसमें बेसिकली क्या है, जो चार साल की सर्विस रहेगी, परमानेंट नहीं रहेगी। और आगे क्या होगा, जो पच्चीस परसेंट इसमें से रहेंगे वो उनको आगे क्या कर दिया जाएगा, परमानेंट के लिए भेज दिया जाएगा। तो और साथ ही इसमें जो इंसेंटिव भी मिलेंगे, बाकी के जो पचहत्तर परसेंट अगर इसमें से बाहर चले जाते हैं तो अभी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि जितने भी जो होम मिनिस्ट्री वाले जो जॉब होंगे, डिफेंस मिनिस्ट्री वाले, तो उसमें इन्हें क्या होंगे, एक्स्ट्रा इंसेंटिव मिलेंगे इन सभी को जॉब में। तो ये सारी इसमें चीज़ें कहीं गई। वहीं अगर हम देखें इसके सैलरी अलाउंस की अग्निपथ की, ये मैं थोड़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें याद हो जाएँ। तो इसमें जो सैलरी है पहले तीस हज़ार, फिर धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, एंड ऑफ द ईयर ये कितनी हो जाएगी चार साल में, चालीस हज़ार रुपये हो जाएगी। और साथ ही इसमें से आपकी थर्टी परसेंट क्या है काट ली जाएगी और थर्टी परसेंट क्या है गवर्नमेंट भी मिलाएगी इसमें आपकी सैलरी। तो अल्टीमेटली जब आप छूटेंगे, अपनी जॉब छोड़ेंगे, तो आपको ग्यारह लाख से ज़्यादा रुपये क्या होंगे, मिल जाएंगे एक साथ, लमसम अमाउंट आपको मिलेगा। तो इस स्कीम को लेकर पूरे देश में क्या है युवा विरोध कर रहे थे। ये एक ऐसी स्कीम है कि जहां पर चाहे बीजेपी की गवर्नमेंट हो चाहे ऑपोजिशन की गवर्नमेंट हो, हर राज्य में आपको इसके क्या है विरोध प्रदर्शन देखने को मिले थे। तो पूरा ये मुद्दा था। आज के आर्टिकल बहुत ही शानदार है, खासकर आज अगर हम देखें तो साइंस एंड टेक के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है आज के जितने भी आर्टिकल हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें आज का जो पहला आर्टिकल हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वो है जीएसपी पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आर्टिकल क्या है, अब भी क्या होने वाला है, जो फाइव जी टेक्नोलॉजी है, इंटरनेट है, हमारे इंडिया में क्या है स्पेक्ट्रम इसका बेड इसकी लगने वाली है। तो इसको लेकर ये पूरा आर्टिकल है, editorial है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यूनियन कैबिनेट अगर हम देखें लास्ट वीक में क्या है क्लियर कर दिया है जो डेक है, और जो फर्स्ट ऑप्शन है रो, जो रोल आउट होने वाला है फाइव जी टेलीकेशन टेलीकम्युनिकेशन सर्विस का, तो इसको लेकर जो एक सौ उनसठ पेज का एक नोटिस नो, नोटिस है, जो इनविटेशन जो एप्लीकेशन है, इसमें सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर दी हुई हैं डिटेल के साथ। तो इसकी जो बिडिंग है कब से स्टार्ट होने वाली है, छब्बीस जुलाई से इसकी बिडिंग स्टार्ट होने वाली है इस जो ऑक्शन की फाइव जी स्पेक्ट्रम की। तो इसको लेकर गवर्नमेंट की जिस तरीके से अभी हमें फास्ट फॉरवर्ड में काम कर रही, तो बहुत ही अच्छा ये हमारे देश के लिए महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि ये जो टेक्नोलॉजी होगी इससे बहुत ही ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेटिव चेंजेस देखने को मिलेंगे और साथ ही जो टेक्नोलॉजी भी चेंज हो जाएगी, हमारे देश की जो आईओटी की अवधारणा है, इंटरनेट इंटरनेट ऑफ थिंग्स की, ये भी इससे साकार होगी। पूरे देश में अगर हम देखें तो फाइव जी इंटरनेट हमें देखने को मिलेगा। तो गवर्नमेंट अभी जो रैपिडली काम कर रही है, यानी गवर्नमेंट क्या कोशिश कर रही है कि जल्दी से जल्दी ये जो फाइव जी टेक्नोलॉजी है पूरे देश में आ जाए, तो फास्ट फॉरवर्ड में गवर्नमेंट क्या है काम कर रही है, ये कमेंडेबल वर्क हमें देखने को मिल रहा है। अब अगर हम देखें जो प्राइमरी मोटिवेशन है गवर्नमेंट का कि जल्दी जल्दी फास्ट फॉरवर्ड में काम कर रही, तो क्यों कर रही है गवर्नमेंट, आखिर होगा क्या इससे? तो इससे होगा ये कि जो डिजिटल कनेक्टिविटी है इसको बूस्ट मिलेगा। और अगर हम देखें जो रैपिड ग्रोथ अगर हम देखें जैसे वायरलेस टेलीफोनी जो परसेप्टिबिलिटी हो गई, इम्प्रूव हो गई, जो डिलीवरी सर्विस हो गई, मोबाइल बैंकिंग या फिर ऑनलाइन एजुकेशन की बात करें, टेलीमेडिसिन की बात करें, जो ऑनलाइन अब हेल्थ केयर सुविधाएँ प्रोवाइड हो रही हैं, ये सारी चीज़ें संभव हो पा रही हैं किस वजह से? सिर्फ इंटरनेट। अब धीरे धीरे हाई इंटरनेट होगा, पूरा देश पूरा वर्ल्ड क्या हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा पूरे इंटरनेट से, तो और ज़्यादा चीज़ें फास्ट फॉरवर्ड हो जाएंगी। अब हम डिस्कस करने वाले हैं पूरी जर्नी क्या रही फाइव जी टेक्नोलॉजी जो अभी हमें देखने को मिल रही, तो इसकी जो पूरी जो टोटल जर्नी है वन जी से लेकर जो फिफ्थ जनरेशन की जो टेक्नोलॉजी हमें देखने को मिलने वाली है, तो इसकी जर्नी जर्नी कैसी रही तो इसको हम डिस्कस करते हैं। अब अगर हम देखें जो फाइव जी जो फिफ्थ जनरेशन हमें मोबाइल नेटवर्क देखने को मिलने वाला है, जो न्यू ग्लोबल वायरलेस स्टैंडर्ड देखें, ये किसके बाद आने वाला है? पहले वन जी आया, टू जी जनरेशन आया, third three G, four G network. अब अगर हम देखें जो ये जो आने वाला है न्यू काइंड ऑफ नेटवर्क, ये क्या करेगा, डिजाइन है कनेक्टेड वर्चुअली एवरीवन, यानी हर चीज़ें क्या हो जाएंगी वर्चुअली, आप एक दूसरे से टेक्नोलॉजी के थ्रू बहुत सारी चीज़ें कर पाएंगे। और एवरीथिंग टुगेदर इंक्लूड इंक्लूडिंग, और इसमें क्या क्या चीज़ें आपकी जो मशीन्स हो गई, ऑब्जेक्ट हो गए, डिवाइस हो गए, सब कुछ चीज़ें आपकी इंटरनेट से कनेक्ट हो जाएंगी। और इंटरनेट स्पीड अगर हम देखें, high band spectrum of five G tested किया गया था, और इसकी जो स्पीड कितनी देखने को मिली थी, स्पीड इसकी थी बीस गीगा बाइट पर सेकेंड, यानी एक सेकंड में बहुत ही ह्यूज अमाउंट का डेटा क्या कर पाएगा, ट्रांसफ़र हो पाएगा। और most case maximum internet data speed अगर हम फोर जी की देखें तो कितनी है, वन गीगा बाइट पर सेकेंड है, यानी इससे बीस गुना ज़्यादा स्पीड हमें देखने को मिलेगी, यानी बीस गीगा बाइट तक क्या कर पाएगा ये फाइव जी टेक्नोलॉजी इंटरनेट का ट्रांसफ़र कर पाएगी। तो ये हमें देखने को मिलने वाला है। अब जो आते हैं हम लोग जो फर्स्ट जनरेशन से लेकर फिफ्थ जनरेशन तक की जो जर्नी रही है वो उसने कितने सालों में तय की है। आप यहाँ पर एक ट्रेंड देखेंगे कि हर दस साल में क्या है, एक वन जी से हम टू जी पे गए, थ्री जी पे गए, फोर जी पे गए, यानी आगे आने वाला समय है और ज़्यादा एडवांस होने वाला है। फाइव जी से, इवन फाइव जी से भी ज़्यादा की टेक्नोलॉजी आ सकती है।
तो वन जी कब लॉन्च किया गया था, यानी फर्स्ट जनरेशन जो नेटवर्क है वो कब किया गया था, ये 1980 में इसको लॉन्च किया गया था। और इसमें क्या देखने को मिलता था, एनालॉग रेडियो सिग्नल और सपोर्ट ओनली क्या वॉइस कॉल, यानी ये सिर्फ वॉइस कॉल कर सकते थे आप। धीरे धीरे समय बढ़ा, एक दशक आगे हम बढ़े और 1990 में आ गए। तो तब क्या हुआ, टू जी हमने लॉन्च किया और इसमें क्या क्या चीज़ें हो गई, अभी एनालॉग रेडियो सिग्नल भेज पा रहे थे, अब अब हम क्या डिजिटल रेडियो सिग्नल, और ये क्या सपोर्ट करने लगा। अभी सिर्फ हम वॉइस कॉल कर पाते थे, अब क्या है voice and data transmission with band of 64 K B P S की स्पीड से ये डेटा भी ट्रांसमिशन हम करने लगे। एक दशक और आगे बढ़े, टू टू थाउजेंड में आए अगर हम, तो यहाँ पर थ्री जी लॉन्च हुआ। अब क्या हो गई, स्पीड भी बढ़ गई, यानी one M B P S, two M B P S देखने को मिल गई। और टेलीफोन सिग्नल इंक्लूडिंग तो ये तो है ही, वॉइस हो गया, वीडियो कॉल भी होने लगी, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी चालू हुई थ्री जी के बाद। अब आते हैं हम लोग फोर जी पर। ये आया है 2009-10 के करीब, यानी इसका अगर ऑफिशियल देखें तो 2009 में आया ये, इसको लॉन्च किया गया। और इसकी स्पीड हमें कितनी, अभी वन एम बी पी एस थी, अब कितनी हो गई, hundred M B P S से one G B, one gigabyte per second तक, यानी वन गीगाबाइट तक हम लोग पहुंच गए। लेकिन अब जो फाइव जी आएगा ये तो चीज़ें और ज़्यादा एनहांस कर देगा। ये क्या करेगा, इसकी जो स्पीड जैसा कि मैंने आपको बताया कि ट्वेंटी गीगाबाइट पर आ, पर सेकंड हो जाएगी, ये तो इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। और जो फोर जी की थी वो कितनी थी, one G B gigabyte per second तक ही थी। अब अगर हम देखें फाइव जी जो है इसके तीन बैंड रहेंगे, कौन कौन से रहेंगे, लो बैंड स्पेक्ट्रम, इसमें क्या रहेगा, इसमें अगर हम देखें तो इसकी मैक्सिमम स्पीड कितनी रहेगी, लिमिट कितनी रहेगी, हंड्रेड एम बी पी एस, यानी फोर जी की तरह काम करेगा ये। This means telecom company can use and install for commercial cell phone user. और लो बैंड स्पेक्ट्रम अगर हम देखें तो इसके लिए जो ऑप्टिमल स्पेशलाइजेशन की ज़रूरत नहीं होगी इंडस्ट्री के लिए। और मिड बैंड में अगर हम आए तो ये इसकी स्पीड थोड़ी हमें हायर स्पीड देखने को मिलेगी लो बैंड से कंपेयर करें अगर तो। तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, use by industry specialize factory unit, इसका वहाँ यूज कर सकते हैं। और हाई बैंड स्पेक्ट्रम इसका क्या कर सकते हैं, इसको अगर हम देखें तो इसकी हाईएस्ट स्पीड देखने को मिलेगी तीनों बैंड में, अगर हम देखें सबसे ज़्यादा हाई बैंड स्पीड इसकी देखने को मिलेगी। तो इसमें अगर हम देखें तो greatly enhance futuristic 5G technology application, जो आईओटी की अवधारणा है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स की अवधारणा है, ये 5G का जो हाई बैंड है ये फुलफिल करेगा। ये टेक्नोलॉजी कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा एनहांस कर देगी टेक्नोलॉजी को। और इसके साथ क्या क्या चीज़ें रहेंगी, क्लाउड हो गया, आईओटी हो गई, ये इनको आईओटी के साथ क्लाउड कंप्यूटिंग हो गई, बिग डेटा हो गई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गई, एज कंप्यूटिंग हो गई। ये जो क्रिटिकल क्रिटिकल जो एनेबलर्स हो गई, जो हमारा फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है, ये इंटरनेट पूरा कर देगा। यानी बहुत ही रैपिडली चीज़ें क्या हो जाएंगी अब हमें देखने को मिलने वाली है। तो I hope आपने इस लेक्चर को एंजॉय किया होगा, जिसमें हमने पूरी फाइव जी की जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट थे जो हमारे एग्जाम से रिलेटेड थे मैंने डिस्कस किया आपके साथ। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल पर। ये आर्टिकल न्यूज में क्यों है? बेसिकली आपने जैसा कि अभी मैंने फाइव जी टेक्नोलॉजी को आपको पढ़ाया पूरा, अब जो है इसी की अगर हम देखें एक पार्ट है टेक्नोलॉजी में, वो है ए आई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो इसको लेकर क्या एथिक्स जो है, एथिकल डेल जो एथिक्स हो गई, जो नैतिकता हो गई, ये कैसे प्रभावित होती है, तो इसको लेकर ये पूरा आर्टिकल है, इसको हम डिस्कस करने वाले हैं। आखिर इसमें बात की जा रही है कि हमें एक ग्लोबल स्टैंडर्ड रखना होगा जो ए आई एथिक्स के लिए, तो इस सब पर ये पूरा आर्टिकल है, तो इसको हम बहुत ही डिटेल डिस्कस करेंगे। आपके मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है ये वाला आर्टिकल, और आपके लिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन भी है। क्वेश्चन है, artificial intelligence is important for development of humanity in near future. Discuss the ethical implication that arise from development and implementation of artificial tech, arti, in, sorry, artificial intelligence technology. इसको आपको 200 वर्ड, 250 वर्ड में लिखने की कोशिश करनी है। क्वेश्चन क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो निकट भविष्य है, नियर फ्यूचर, मानव के विकास के लिए तो महत्वपूर्ण है, important for development of humanity. लेकिन आगे के क्वेश्चन में क्या है? कृत्रिम बुद्धिमत्ता प्रौद्योगिकी के विकास, यानी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ये टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट और कार्यान्वयन से उत्पन्न होने वाले नैतिक प्रभावों पर हमें क्या है चर्चा करनी है, यानी इसके जो एथिकल्स जो इम्प्लीकेशन है इसको हमें डिस्कस करना है। ये पूरा क्वेश्चन मैं जो आर्टिकल डिस्कस करने वाला हूँ, अगर आप उसको ध्यान से सुनते हैं तो डेफिनेटली आप इसका आंसर 250 क्या इवन 300-400 वर्ड में भी आप उसको लिख सकते हैं। तो इसको आप ध्यान से सुनिए पूरे आर्टिकल को। सबसे पहले सवाल उठता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती क्या है, इसको आप जान लीजिए कि ये होती क्या है। इसको अगर हम डिस्क्राइब करें तो action of machine accomplishing task historical require human intelligence, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या करता है बेसिकली। इसको अगर हम इसकी टेक्निक देखें तो ये आपके बिहेवियर जो आप कर रहे हैं इन सभी को क्या है एल्गोरिथम के थ्रू क्या करता है, चलाता है, पूरी मशीन के थ्रू सारी चीज़ें टास्क करता है, वही डिसीजन लेता है। तो इस टाइप की जो भी एक्टिविटी आपको देखने को मिलती है आपके इंटेलिजेंस का उपयोग करते हुए वो कोई भी डिसीजन लेती है, तो ऐसी जो टेक्नोलॉजी के थ्रू ली जाती है डिसीजन उसे हम आर्टिफिशियल की कैटेगरी में रख सकते हैं। इसमें क्या क्या चीज़ें इंक्लूड रहेंगी, जैसे मशीन लर्निंग हो गई, पैटर्न रिकॉग्नाइजेशन हो गई, बिग डेटा हो गई, न्यूरल नेटवर्क हो गई, सेल्फ एल्गोरिथम हो गई, ये सारी चीज़ें इसमें हम रख सकते हैं। और इसका ओरिजिन और कॉन्सेप्ट अगर हम देखें तो ट्रेस्ड बैक टू ग्रीक जो माइथोलॉजी है although only during modern history, इसमें क्या था, हालांकि उस टाइम पर तो ये सारी चीज़ें नहीं थी, लेकिन अब जो अगर हम देखें प्रोग्राम जो इलेक्ट्रॉनिक जो कंप्यूटर हैं ये डेवलप हो चुके हैं, तो ये सारी चीज़ें अब जो कॉन्सेप्ट अगर हम देखें तो कहाँ से, ग्रीक माइथोलॉजी से था। तो इसको अब हम क्या है, जो हमारे पास कंप्यूटर है, डेटा है, इन सबको हम रख के आसानी से एआई के थ्रू उस पर काम कर सकते हैं, डिसीजन ले सकते हैं। तो अभी अगर हम देखें जो एआई है ये डिफरेंट टेक्नोलॉजी है, इसमें अगर हम देखें तो क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, different from hardware driven robotic automation, यानी अभी अगर हम देखें तो जो एआई है किससे, जो रोबोटिक ऑटोमेशन हो गई, जो हार्डवेयर से संचालित हैं, इन सबसे भी ये बहुत ही अलग लेवल पर है। और एआई अगर हम देखें तो perform frequent high volume computerise task rapidly, यानी अगर आप इसको बल्क में भी काम देंगे तो बहुत ही आसानी से ये सारी चीज़ें कर पाएगा। और misunderstood for machine learning, AI क्या है, ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है, बंच ऑफ टेक्नोलॉजी, यानी बहुत सारी टेक्नोलॉजी का मिक्सचर देखने को मिलेगा इसमें। इसमें क्या है, मशीन लर्निंग हो गई, और टेक्नोलॉजी हो गई, और जो नेचुरल जो लैंग्वेज प्रोसेसिंग हो गई, इन्फर इन्फ्रेंस एल्गोरिथम हो गई, न्यूट्रॉन नेटवर्क हो गई, बहुत सारी चीज़ें इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इंक्लूड रहेंगी जितनी भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड होंगी। अब इसका एवोल्यूशन कैसे हुआ, पूरा जो टेक्नोलॉजी है इसका एवोल्यूशन की अगर हम बात करें तो 1956 में अगर हम जाएं तब अमेरिकन जो कंप्यूटर साइंटिस्ट है जॉन मैकर्थी, इन्होंने एक ऑर्गेनाइज किया था कॉन्फ्रेंस, डेमाउथ कॉन्फ्रेंस में। तो यहाँ पर इन्होंने टर्म यूज की थी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और ये फर्स्ट पहली बार एडॉप्ट किया गया था। और यहाँ पर क्या हुआ, world discover the idea of ability of machine to locate social problem using knowledge and data competition, यानी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है तो ये इसमें क्या है, पूरा दुनिया ढूंढने की कोशिश कर रहा है कि जो प्रॉब्लम्स हैं, सोशल प्रॉब्लम्स अगर हम देखें, चाहे वो क्रिमिनल को पकड़ना हो या किसी जो आपदा आने वाली है उसका पता लगाना हो, ये सारी चीज़ें अगर हम देखें तो किसके जो नॉलेज होगा, डेटा होगा, इन सभी का यूज करके जो है पूरा दुनिया खोजने में लगा हुआ है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए। और इसमें अगर हम देखें there is use to several dedicated project, यानी जो एआई है इस पर गवर्नमेंट अगर हम देखें तो मेनली अमेरिका हो गया, यूरोप हो गया, इन्होंने फंडिंग भी दी है एआई के लिए पहले जब इसका शुरुआती फेज रहा है। अगर हम देखें एवरी एस्पेक्ट साइंस स्पेशली अगर हम देखें स्टार्टिंग में जाएं अगर हम तो एम्पावरिंग हो रही थी, जो मशीन हो गई, बिहेव्स हो गई, एक्ट क्या करने लगे थे जैसे ह्यूमन बीइंग्स हैं। आपने देखो अगर आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को समझना है तो मैं आपको एक सीरीज़ बताता हूँ मूवी की, पूरी सीरीज़ अगर आप देखें तो, तो उसमें दिखाई देगा कि किस तरीके से भविष्य में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो काम करेगी। तो वो है टर्मिनेटर। टर्मिनेटर अगर आप देखेंगे तो पूरा रोबोट रहता है उसमें, रोबोट के थ्रू क्या होता है, काम होता है, और वो किसके डिसीजन कैसे लेते हैं।
अपनी जो एआई हो गए उनके थ्रू सारे काम करते हैं। तो आप अगर टर्मिनेटर देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि तो एआई किस चीज़ का नाम है। आ, आपने देखा होगा कि अक्सर आपने मान के चलिए कभी भी जैसे आपने शूज सर्च किए तो आपको चौबीसों घंटे, चाहे आप Youtube खोलें या फिर आप Facebook खोलेंगे, तब आपको हर जगह क्या देखने को मिलेगा, हर जगह आपको शूज ही देखने को मिलेंगे। तो ये किस तरीके से कर पाते हैं, ये सारे डिसीजन कौन ले रहा है, ये सारे डिसीजन जो एआई बनाई गई है, एआई डेवलप की गई है, ये सारे डिसीजन आपके बिहेवियर को लेकर ले रही है और वो सारी चीज़ें आपके सामने सर्व कर रही है। तो इतनी ताकत, इतनी पावरफुल है एआई को, आप इसको समझ सकते हैं कि आपके अंदर की चीज़ें भी जो आपको चाहिए, आप अगर एक बार भी सर्च करेंगे तो बार बार वो आपको फिर नई नई चीज़ें देख आपके आगे रखेगा। तो ये जो कर पा रही हैं सारी चीज़ें किसके थ्रू कर पा रही हैं, एआई के थ्रू। तो ये सारी हमें चीज़ें देखने को एआई में देखने को मिलने वाली हैं। अब एआई की अगर हम देखें तो इंडिया में क्या पोजीशन है, तो नाइन्थ पोजीशन पर हमें देखने को मिलता है इसमें एआई में अगर हम जाएं, टॉप में कौन है, यूएस हो गया, चाइना हो गया, यूके हो गए, ये टॉप लिस्ट में हमें देखने को मिलेंगे। वहीं जो सीबीएसई में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इसका जो इलेक्टिव सब्जेक्ट है नाइन्थ ग्रेड में इसको भी शामिल कर लिया गया है, वहाँ पर भी इसको पढ़ाया जाएगा। तो बहुत ही अच्छा है, हमारे जो बच्चे हैं वो भी एआई के बारे में सीखेंगे, जानेंगे। इसके बेनिफिट्स और जान लीजिए। इससे होगा ये कि मान के चलिए कोई क्रिमिनल है, अगर आपको पता लगाना है तो पूरा जो एआई के थ्रू क्या रहेगा, हमारा देश के पूरे सीसीटीवी फुटेज कनेक्ट रहेंगे, तो इजीली हम क्या कर पाएंगे, कोई भी क्रिमिनल है अगर किसी भी फुटेज में दिखता है तो आसानी से उसको डिटेक्ट कर पाएंगे, उसकी इमेज को, बायोमेट्रिक हो गई और जो उसकी फ़ोटोज हो गई, इन सभी से आसानी से हम क्या है क्रिमिनल को पकड़ सकते हैं। तो ये तो हो गए, पुलिसिंग में भी हेल्प करेगा, एग्रीकल्चर में भी हेल्प करेगा। अगर हम देखें हेल्थ सेंस, अगर हम देखें तो जो वाटर हो गए, कितनी क्रॉप की ज़रूरत, कितनी वाटर की ज़रूरत है क्रॉस क्रॉप को, कहाँ पर पानी गिरने वाला, ये सारी चीज़ें हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से आसानी से एवेल्युएट कर पाते सकते हैं। और कॉम्प्लेक्स इशूज़ जैसे अगर हम देखें तो efficient utilization to able resource available resources, यानी जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं उनका अगर हम देखें तो कितने ही कॉम्प्लेक्स हो, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए वो मिनटों सेकंडों का काम है, तो आसानी से वो सॉल्व कर सकती है और डेटा को एनालाइज भी कर सकती है। एआई इतनी ज़्यादा एफिशिएंट है, इतनी ज़्यादा इम्प्रूव हो चुकी है कि कोई भी चाहे वेदर प्रेडिक्शन हो या डिवाइस हो, वीडियो हो, हर चीज़ को वो एनालाइज करती है। जैसे अगर आप देखेंगे तो Youtube पे जब भी आप चीज़ें करते हैं तो उस पर एआई काम कर रही है, एल्गोरिथम काम कर रही है, सारी चीज़ें क्या है आपकी वो देख लेती है कि किस टाइप का कंटेंट है, किस टाइप का नहीं है, तो फिर वो ही क्या करती है, आगे उसको बढ़ाती है। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं एनालाइज कर पा रही हैं, ये बेनिफिट्स भी हमें देखने को मिलते हैं। कुछ और चीज़ें हैं जो आप समझ लीजिए। मशीन लर्निंग में अगर हम देखें तो आर्टिफिशियल क्या काम कर पाएगी, डीप लर्निंग का काम कर पाएगी, प्रेडिक्ट कर पाएगी, एनालिटिक्स कर पाएगी और लैंग्वेज प्रोसेसिंग में भी काम कर पाएगी, क्लासिफिकेशन कर सकती है, एक डेटा से दूसरे डेटा को एक्सट्रैक्ट करके अलग क्लासिफाइड वर्ग बना के भी रख लेगी एआई। ट्रांसलेशन का काम कर सकती है अच्छे तरीके से, डेटा को एक्सट्रैक्ट करना, अगर आपको कोई कॉम्प्लेक्स डेटा सर्च करना है तो एआई बहुत ही रैपिडली जल्दी से आपको उस डेटा को आपके सामने रख देगी। और क्या कर सकती है एआई, अगर आपने टेक्स्ट कर दिया तो कुछ भी टेक्स्ट लिखा है तो एआई बोल के आपको सुना देगी, और कुछ अगर आपने लिखना है तो आप बोल के भी लिखवा सकते हैं एआई से। तो ये सारे काम एक्सपर्ट जो सिस्टम है वो काम कर की तरह काम कर पाएगी। कोई प्लानिंग करना है, कोई ऑप्टिमाइजेशन करना है, तब भी आप एआई की हेल्प ले सकते हैं। विज़न हो गया, चाहे मशीन विज़न हो गए, इमेज रिकॉग्नाइजेशन हो गई, ये सारी चीज़ें किस थ्रू कर पाएंगे आप एआई से। और रोबोटिक्स हो गए, पूरा जो आईओटी की थिंग्स है, ये सारी चीज़ें एआई से आप बहुत ईजीली कर पाएंगे। अब आते हैं इसके खतरे के बारे में। यहाँ से आपको जो कोड ऑफ एथिक्स है एआई की, वो आखिर उसके सवाल क्यों उठ रहे हैं, तो कुछ आपके इसके जो रिस्क हैं वो भी जान लीजिए। रिस्क क्या है, मैं पहला रिस्क है अनएम्प्लॉयमेंट का। वैसे ही पूरे अगर ऑल ओवर अगर वर्ल्ड में देखें तो अनएम्प्लॉयमेंट एक खतरा रहता है ये हर देश के लिए। अभी इंडिया में अगर हम देखें तो बहुत ही रैपिडली ये बड़ा बड़ा बिग इशू बना हुआ है। तो रोबोटिक्स अगर हम देखें अनएम्प्लॉयमेंट को कैसे काम करेगा, बढ़ाएगा, कैसे बढ़ाएगा, तो इसमें अगर हम देखें तो प्राइमरली जो क्या है ऑटोमेशन कर रहे हैं। अगर आपने बैंक में देखा होगा तो जहाँ पर पहले मैन पावर की ज़रूरत होती थी, बड़े बड़े जो बैंक है चाहे एच डी एफ सी वगैरह होंगे, तो वहाँ पर आपको रोबोट देखने को मिल रहे हैं। तो वहाँ पर जो ह्यूमन पावर है उसकी ज़रूरत नहीं होगी। और रो मशीन ऐसा माना जाता है कि जो आप उसको इंस्ट्रक्शन देंगे सब वही करेगी, यानी उसमें एरर के चांस बहुत ही कम रहते हैं जो कि ह्यूमन कर सकता है। और रोबोट अगर देखें तो all companies building intelligence machine perform task typically carried low low income worker, self service kiosk में भी आपको देखने को मिल रहा है। और रिप्लेस जो कैशियर हो गए उनको भी कई बैंक क्या कर रहे हैं, मशीन के थ्रू क्या कर रहे हैं, जो कैशियर्स हो गए उनको रिप्लेस कर रहे हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, कहीं ना कहीं जब आप वर्कर हटाएंगे तो वहाँ पर क्या है, उनको रोज़गार नहीं मिलेगा, तो अनएम्प्लॉयमेंट को भी क्या कर रहे हैं ये लोग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये रिस्क बनाएगा। टेक एडिक्शन, और ये बहुत ही बड़ा खतरा है। अगर अब ये हम देखें तो मोबाइल एडिक्शन तो आप कह सकते हैं कि एक टेक एडिक्शन ही है। और ख़ासकर एआई तो क्या करता है, जो चीज़ आपको पसंद है वही वही आपको प्रोवाइड करेगा। तो आप क्या है मोबाइल से या फिर टेक्नोलॉजी से आप क्या है उसको छोड़ ही नहीं पाते। और इसके पीछे का रीज़न क्या है कि आपको वही परोसा जाता है जो आपको पसंद है। और टेक्नोलॉजी का एक जो मेन जो है सबसे बड़ा जो ऑब्जेक्ट उनको रहता है वो रहता है कि आप आपका कितना ज़्यादा वो टाइम स्पान ले पा रहे हैं। ये जो कंपटीशन है इसी को लेकर चाहे आप Youtube की बात करें या Facebook की बात करें, इनके मेन मोटिव क्या रहते हैं कि आप कितने लंबे समय तक हमारा प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं। तो ये जो टेक एडिक्शन है ये एक बड़ा खतरा बन जाएगा।
और डिस्क्रिमिनेटिंग रोबोट अगर हम देखें तो we shouldn't forget AI system, यानी हम क्या है एआई सिस्टम को क्या है नॉट फॉरगेट, और are created by humans who biased and judgmental. यानी मान के चलिए आपने क्या किया, एक रोबोट बनाया, मैंने मान के चलिए एक पी रोबोट बनाया और इसमें मैंने लिख दिया कि क्यू है जो क्या है हमारा दुश्मन है, क्यू हमारा दुश्मन है। अब होगा क्या कि जैसे ही मान के चलिए पी हमारा क्या है, मान के चलिए वॉचमैन है या चौकीदार है, अब जैसे ही क्यू क्या है पी के घर आता है तब क्या करेगा जो वॉचमैन है, जो मान के चलिए बॉडीगार्ड है पी, ये तुरंत ही किल कर देगा क्यू को। तो ये जो रहेंगे डिस्क्रिमिनेटिंग रोबोट, यानी इसको बायस, जिस तरीके से आपने देखा होगा कि बायस जजमेंटल रहेंगे, यानी जो रोबोट रहेगा इसको पता रहेगा कि कौन आपका दुश्मन है कौन नहीं, तो ये किस तर, किस तरीके से कर पाएगा, जो आप उसमें एआई फीड कर देंगे वो उसी के थ्रू जजमेंटल डिसीजन लेगा। तो डिस्क्रिमिनेटिंग रोबोट ये हो गया, आप इसको सिंपल तरीके से समझ सकते हैं। डेटा प्राइवेसी का कंसर्न रहेगा, हालांकि अगर, अगर हम देखें तो टेक्नोलॉजी में कोई भी डेटा क्या है सेफ नहीं रहता है, तो ये तो कंसर्न हमेशा रहेगा ही डेटा प्राइवेसी का। और AI turning against human, Terminator जो मूवी आपने ब-, मैंने आपको बताई है कि उसमें क्या होता है कि जो रोबोट हो गए, पूरी जो एआई हो गई, ये मानव सभ्यता को ख़त्म करने में लग जाती है, ये अपनी एक इंटेलिजेंस डेवलप कर लेती है और ये किसके अगेंस्ट हो जाती है, पूरी मानव जाति को ख़त्म करने के लिए काम करने लगती है मानव सभ्यता को। तो इस पर जो टर्मिनेटर है, आई थिंक टर्मिनेटर 3 है या, अ, 2 है, तो उसमें बताया गया है कि किस तरीके से जो एआई है मानव को ख़त्म करती है। तो उस मूवी में आप इसको आप देख सकते हैं। आई होप आज का द हिंदू editorial आपने डिस्कस किया होगा। और जो मैंने आपसे कहा था कि मैं लास्ट में आपको क्वेश्चन बताऊंगा, तो हम लोग चलते हैं क्वेश्चन पर। क्वेश्चन क्या था, आपसे पूछा था मैंने कि आपको बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है कि एमएलए की जो वैल्यू है हर राज्य के अकॉर्डिंग चेंज होती है, लेकिन ये जो दूसरा स्टेटमेंट है गलत है। क्यों? क्योंकि एमपी चाहे लोकसभा का हो, एमपी चाहे राज्यसभा का हो, उनके लिए सभी के लिए 708 वोट वैल्यू फिक्स है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, option number A only first इसका क्या हुआ, राइट आंसर हुआ। आई होप आपने आज का the Hindu editorial discussion enjoy किया होगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।